आज मैं आप लोगों के साथ मौसम्मी के जूस निकालने की बहुत ही अच्छी से एक ट्रिक लेके आई हूं बिना किसी मसीन के बिना किसी जंजट के सिर्फ दो मिनट के अंदर आप मौसम्मी का जूस घर में फ्रेस बना सकते हैं तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बि पुलना बोले तो चलिए यहां पर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं थी मके तो में आज आप लोगों के साथ दो मौसम्मी का जूस तयार करके दिखाऊंगी तो यहां पर मैंने दो दो मीडियम साइज के मौसम्मी जूस वाले मौसम्मी लिये हैं अभी सीजन भी है मौसम्मी का और एक स्प्राइट की बोटल या कोई भी कोड्रेंग्स की जो बोटल आती है वो हमें चाहिए और छोटी साइज की चाहिए बड़ी बोटल ना ले आप छोटी बोटल ले और जो जो मौसम्मी ली है उसे दो हिस्सों में हम कट कर लेंगे जिस तरीक से जूस बनाने वाले कट करते हैं तुछ यहां पर यहां पे एक काच का बड़ा बॉल लिया है और अब देखें किस तरीके से हमें जूस निकालना है तो बोटल का जो पीछे वाला हिस्सा है उसमें हम मौसम्मियों को इस तरीके से घुमाते जाएंगे और हमारे मौसम्मी के अंदर जितना जूस है बॉल के अंदर आते जाएगा तो इस तरीके से आप बॉटल को मौसम्मी के अंदर घुमाते जाएं और आप देख सकते हैं कितना इसली सिर्फ एक से तस सेकेंड के अंदर हमारा जो जूस है बिलकुल निकल के तैयार हो गया है तो इस तरीके से घुमा घुमा कर हम थोड़ा बहुत भी जूस बचा होगा वो भी निकाल लेंगे और पूरी जूस इसमें से बहुत ही अच्छे से निकल जाती है बगार बिना मसीन के बिना किसी महनत के सिर्फ दो मिनट के अंदर और ज्यादा बर्तन भी आपके गंदे नहीं होंगे तो हेल्दी और हैजीन मौसमी आप घर में बहुत ही आसान तरीके से तैयार कर सकते हैं तो आप देख लिया इस सूपर ट्रिक को किस तरी अब हमने जो मौसमी का जूस तयार किया है उसे हम छान लेते हैं ताकि उसके अंदर के जो भीज वगरा है वो निकल जाए तो इस तरीके से ग्लास में आप मौसमी के जूस को निकाल लें तो फ्रेंट्स आपने देख लिया किस तरीके से बहुत इजी वे में आप मौसमी का जूस तयार कर सकते हैं घर पे बाहर का जूस किता भी पेले वो हाईजीन नहीं होता है तो घर में इस तरीके से मौसमी लाया और उसे चुटकियों में बना के तयार कर ले अपने घर के लोगों के लिए और बच्चों के लिए तो हमारा मौसमी का जो जूस है बिल्कुल बनके तैयार हो चुका है इसमें आप अगर सक्क डाल के पीना चाहते हो नमक डाल के पीना चाहते हो चाट मसाला डाल के पीना चाहते हो तो बिल्कुल आपकी जो मौसमी की फ्रेश जूस है वो बनके तैयार है तो आई होप मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना झालाव झालो में